Student, I am Jyoti from Navjyoti Global School Paharpani. How are you all? आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर थर्ड का chapter poem little by little ठीक है? Even the biggest tree begin life as teeny seeds तो कह रहा है एक बड़े से पेड़ की जो लाइफ है वो शुरू होती है एक टीनी सीड्स यानी कि बहुत ही छोटे बीजों से। Read about how the little acorn grow big तो हमें पढ़ना है एक एकॉर्न एकॉर्न मतलब होता है बांझ फल, ठीक है? तो उसकी कैसे लाइफ कैसे वो पेड़ बड़ा होगा तो हम इसमें पढ़ेंगे। लिटिल बाय लिटिल है इस पोएम का नाम। चलिए पढ़ते हैं। Little by little an acorn said as it slowly sank in its mossy bed तो कहता है जो छोटा सा एकॉर्न है, बीज है, वो कह रहा है मैं अपने बेड पर हूँ मतलब ज़मीन के अंदर रहता है ना बीज तो वो उसका बेड माना गया है, ठीक है? धीरे धीरे मैं अपने बेड पर हूँ, स्लोली सैंक कर रहा हूँ। I am I am improving every day मैं रोज़ अपने आप को बदल रहा हूँ। इम्प्रूविंग मतलब इम्प्रूवमेंट होता है ना, ठीक है? तो ऐसे उसके उसमें भी इम्प्रूवमेंट हो रहा है, बीज के उसमें। Hidden deep in the earth away और वो ज़मीन के नीचे छुपा हुआ है, ठीक है? अर्थ के नीचे ही तो रहता है बीज। Little by little each day it grew और धीरे धीरे करके वो रोज़ जो है थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है। Little by little it sipped the dew और ओस की बूंदों बूंदों की क्या कर रहा है? चुस्कियाँ ले रहा है, ठीक है? Downward it sent out a thread like root downward मतलब नीचे की तरफ़, ठीक है? नीचे की तरफ़ उसकी धागे नुमा संरचना निकलती है, जिसे हम रूट बोलते हैं। Up in the air sprang a tiny shoot और हवा में जो है, क्या होता है? एयर के ऊपर मतलब ज़मीन के ऊपर जो है उसको, उसका सूट निकलता है, जिसको हम तना भी बोलते हैं, ठीक है? Day by day and year by year मतलब दिन पर दिन और साल पर साल। Little by little the leaves appear धीरे धीरे करके उसमें क्या आती हैं? लीव्स आती हैं। लीव्स मतलब पत्तियाँ। And the slender branches spread far and wide और उस पर जो है ब्रांचेस उसकी शाखाएँ जो है वो बहुत दूर दूर तक फैलती हैं। Till the mighty oak is the forest pride छोटा सा जो ओक है, ठीक है, एक बड़ा विशाल ओक बन जाता है जो जंगल का क्या होता है? प्राइड ठीक है। कह रहा है, इस वाली लाइन को दोबारा पढ़ लेते हैं। And the slender branches spread far and wide slender मतलब उसकी पतली पतली जो ब्रांचेस होती हैं वो बहुत दूर दूर तक फैल जाती हैं। Till the mighty oak is the forest pride तो जो माइटी मतलब होता है विशाल तो वो बड़ा सा जो विशाल पेड़ ओक ट्री है ओक ट्री मतलब बांज का पेड़, ठीक है? तो वो जंगल का क्या है? प्राइड गर्व है, ठीक है? एक बार हम इसको और रस कर लेते हैं। Little by little an acorn grow said acorn said as it slowly sank in its mossy bed. I am improving every day, hidden deep in the earth away. Little by little, each day it grew. Little by little it sipped the dew.
Downward it sent out a thread like root, up in the air sprang a teeny shoot. Day by day and year by year, little by little the leaves appear, and the slender branches spread far and wide, till the mighty oak is the forest pride. Okay, new words देख लेते हैं। हिडन मीन से छुपना, स्लोली मतलब धीरे धीरे, डाउनवर्ड मतलब नीचे की तरह, स्लेंडर मतलब पतली पतली, ठीक है, माइट मतलब विशाल बड़ी सी, ठीक है, ब्रांचेस मतलब शाखाएं, प्राइड मतलब गर्व, इम्प्रूविंग मतलब अपने आप को चेंज करना, बदलाव लाना, सिप्ड, सिप्ड मतलब चुस्कियाँ लेना, जैसे आप चाय की चुस्कियाँ लेते हैं ऐसे, ठीक है। शूट, शूट मीन से तना। चलिए इसकी एक्सरसाइज देखेंगे, question answer. Question number first है आपका, name the tree that the acorn grow into. तो जो इसमें दिया था अभी एकॉर्न, एकॉर्न मतलब मैंने बताया था बांज फल, उससे कौन सा पेड़ बनता है? The can acorn grow into an oak tree, ठीक है। तो इससे एकॉर्न, एकॉर्न यानी कि बांज फल से जो है बांज का पेड़ बनता है। What things does a seed need to grow? एक सीड को किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है बड़े होने के लिए, ग्रो होने के लिए? जैसे आपको भी ग्रो होने के लिए खाने की ज़रूरत होती है ना, तो ऐसे ट्री को भी होती है। तो ट्री को किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है? देखो, अ सीड नीड्स, एक बीज को air, water and soil to grow. एक बीज को जो है हवा, पानी और मिट्टी की ज़रूरत होती है बड़े होने के लिए, ठीक है। How many describing words can you find in this poem? आपको इस पोएम में क्या, कौन कौन से डिस्क्राइबिंग वर्ड्स मिले? तो describing words in the poem are slowly, improving, deep, sipped, teeny, slender, mighty, E T C. तो ये सारे डिस्क्राइबिंग वर्ड, डिस्क्राइबिंग वर्ड मतलब जो नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करता है, ठीक है, मतलब उसकी विशेषता बताता है। Look at the two pictures, find four things that are different about this tree and talk about them. आपको दोनों ट्री दिख रहा है ना, वन और फर्स्ट और सेकंड। तो देखिए जो पहला वाला ट्री है उसमें क्या डिफरेंस है। कह रहा है the picture one show that the tree which give us many intention things, the contrary picture two show how we harm the tree in many ways. Picture one में आपको दिखता है कि ट्री हमें कितनी सारी चीज़ें देता है, ठीक है, और पिक्चर टू में आपको दिखाया जाता है कि हम जो है ट्री को कैसे कैसे नुकसान पहुंचा रहे हैं। In picture one the tree gave us medicine, while in picture two we are burning wood around it. देखो पिक्चर वन में जो है हमें ट्री मेडिसिन देता है और पिक्चर टू में दिखाया गया है कि हम उसकी लकड़ी का यूज़ करके उसे मतलब जलाते हैं, ठीक है। The stem and leaf of tree in picture one are smiling whereas these of the tree in picture two are sad and weeping. देखो पिक्चर वन में जो है पेड़ खुश हो रहा है ना, उसकी सारी लीव्स स्माइल कर रही हैं, जबकि सेकंड वाले में वो रो रहा है क्योंकि हम लोग उसे नुकसान पहुंचा रहे हैं ना।
इसलिए। Picture one show that the bird are happy in their nest on the tree. On the other hand, in picture two, the bird are moving away from the tree due to problems created by the humans. Picture one में सारी बर्ड्स खुश हैं अपना घोंसला पेड़ पे बना के, लेकिन पिक्चर टू में जो है सारी पेड़ को इतना सारा नुकसान जब मनुष्य पहुँचा रहा है तो सारी बर्ड वहाँ से चली जा रही हैं परेशानियों की वजह से, ठीक है। Look at the picture one, write three sentences on what the tree give us. आपने पिक्चर वन को देखकर बताना है कि उसमें जो है वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें देता है, कौन ट्री, ठीक है। तो trees give us fruit and vegetable, tree हमें फ्रूट और वेजिटेबल्स देते हैं। They give us fresh oxygen, और सबसे इम्पॉर्टेंट हमें ऑक्सीजन देते हैं। They give wood for shelter, ये हमें लकड़ी देते हैं घर बनाने के लिए भी। They provide us medicine, और जो है मेडिसिन, मेडिसिन यानी कि दवाइयाँ भी सारी ट्री से ही बनती हैं, ठीक है। Now look at the picture, write three sentences on how we harm the tree. अब हमें पिक्चर टू को देखकर बताना है कि हम जो है पेड़ों को कैसे नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो हम कैसे पहुंचा रहे हैं, देखो we cut branches of tree for burning, हम पेड़ों की ब्रांचेस शाखाएं काट देते हैं जलाने के लिए। That cause pollution by setting up industries, setting up industries, industries में यानी कि बड़ी बड़ी जो फैक्ट्रीज़ हैं उनमें से जो पॉल्यूशन होता है वो भी ट्री को नुकसान पहुंचाता है। We pluck leaves for feeding domestic animals, हम क्या करते हैं जो पेड़ होते हैं उनकी पत्तियों को काट कर डोमेस्टिक एनिमल को खाना दे देते हैं, है ना। We cut tree to make our house, हम अपना घर बनाने के लिए ट्री को क्या करते हैं, कट कर देते हैं, कट देते हैं। These word describe part of a tree, write them in the given space. आपको देखो ये कुछ चीज़ें हैं, कुछ पेड़ के भाग हैं, ठीक है। पहला स्टेम है, तो आपको बताना है इनके बारे में। स्टेम क्या करता है, it's gives strength to the tree and help in making the tree stand straight. तो जो स्टेम है वो पेड़ को स्ट्रेंथ देता है और उसको बिल्कुल स्ट्रेट होने के लिए, ठीक है। Bark, it is brown coloured part present on the stem. Stem में जो बाहर से ब्राउन कलर का पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं बार्क, मतलब पेड़ की छाल, ठीक है। लीव्स, लीव्स मतलब आपको पता ही है पत्तियाँ जो हरे कलर की होती हैं और बहुत सारी होती हैं पेड़ पे, और पेड़ के लिए खाना भी पत्तियाँ ही बनाती हैं। और ब्रांचेस जो हैं, ब्रांचेस हो गए उसकी अलग अलग शाखाएँ जो आपके these parts, these are parts emerging from stem on the leaf grow, birds make their nest on them. जो ब्रांचेस होती हैं वो पत्तियों अलग अलग शाखाएं हो जाती हैं, ठीक है। तने के बाद जो है शाखा का नंबर आता है और शाखा में जो है नेस्ट बनाते हैं कौन, बर्ड्स। ट्विंग्स क्या है, these are thin weak branches. Twigs मतलब जो वीक ब्रांचेस हो जाती है, सूख जाती हैं, ठीक है। रूट, रूट क्या है आपको पता है, रूट जो है जड़ है वो अर्थ में, अर्थ को होल्ड करता है, ठीक है। और आ, मिट्टी वहाँ से मतलब बहती नहीं है और थ्रेड की जैसे होता है, धागे की जैसे। और शूट, शूट क्या होता है देखो, सब पेड़ का सबसे Upper most part of the plant above the soil soil से ऊपर निकलते हुए जो पार्ट्स होता है उसको हम शूट बोलते हैं। आपको अपोजिट वर्ड्स मैच करना है। देखो डाउनवर्ड का होता है अपवर्ड्स, ठीक है, डाउनवर्ड मतलब मैंने अभी बताया था नीचे, अपवर्ड मतलब ऊपर, स्लोली धीरे धीरे, फास्ट जल्दी, लिटिल लिटिल मीन्स छोटा, बिग मीन्स बड़ा, स्लेंडर मीन्स पतला, फैट मीन्स मोटा, माइटी मतलब ताकतवर, वीक मतलब कमज़ोर, डे मतलब दिन और नाइट मतलब रात, ठीक है, एक दूसरे के अपोजिट है मतलब उल्टा अर्थ बताते हैं। तो आई होप ये चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.